इस शुक्रिवार रिलीज हुई आशुतोष की फिल्म पानी पत को लेकर नया विवाद सामने आया है। महराजा सूरजमल को मराठा पेश्वा शदाशिव राव भाव से हर्यानवी और राजस्थानी में समबात करते दिखाया गया है जबकि लोगों का मानना है कि महराजा सूरजमल शुद्ध रूप से सिर्फ ब्रजभाशा बोलते थे। जब पेश्वा अकेले मुहीम पर जाते हैं तो एक मस्तानी के साथ लोटते हैं। विवाद इसी डालॉग को लेकर था। इस फिल्म पर कहानी की चोरी का भी आरोप लगा था। इस बारे में फिल्म के निर्देशक निर्माता और फिल्म की वितरक कमपनी के खिलाप मुकदमा भी दर्ज हुआ था। पानीपत की तीसरी लड़ाई पर आधारित इस फिल्म में अरजन कपूर, कृती सिनौन और संजेदत मुक की किरदार में हैं। जहां अरजन मराथा पेशवा सदाशिव राव भाव की भूमिका में हैं। तो वहीं संजेदत एहमद शा अबदाली का किरदार निभा रहे है बात करें कलेक्शन की तो पानीपत को फिल्म समीक्षकों और दर्शकों से मिल रही तारीफ ने इसका शनीवार को बहतर कर दिया दिन। फिल्म पानीपत ने दूसरे दुनियानी शनीवार को 6 करोड रुपए की शानदार कमाई की फिल्म पानीपत ने दो दिनों में 10 करोड का कलेक्शन किया है ऐसी और तमाम वीडियोस के लिए बने रही है हमारे साथ देख तेरे एशन बत्रे का शुक्रिया